हेलो फ्रेंड्स, अब हमारे best kitchen recipe में आपका स्वागत करते हैं। आज मैं बनाने जा रही हूँ गेहूं के आटे से बहुत ही healthy nashta. अब गेहूं के आटे से नाश्ता बनेगा तो वो तो हेल्दी होगा ही, और ना ही हम इसमें सोडा डालेंगे, ना ही इनो डालेंगे, ना ही इसे फर्मेंट होने के लिए रखेंगे। बस फटाफट से घोलेंगे और इस नाश्ते को हम बना लेंगे। बनाने में भी आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और हेल्दी बनकर तैयार होगा। चलिए अब झटपट से हम गेहूं के आटे का cheela बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल लिया है और इसके अंदर लेंगे हम दो कप गेहूं का आटा। आटा वही लिया है जिससे कि हम रोज़ रोटी बनाते हैं। आधा कप बेसन डाला है और इसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर सब्जियां। आप सब्जियों में आप जो भी सब्जी आपके पास हो या जो भी सब्जी आप पसंद करते हो आप चीले के अंदर डाल सकते हैं। मैंने डाला है एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाला है और दो टेबल स्पून डाली है मैंने बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और खूब सारा डाला है हरा धनिया। अब आप चाहे तो आलू ग्रेट करके डाल सकते हैं, पत्ता गोभी डाल सकते हैं, बारीक कटा हुआ पालक भी डाल सकते हैं। और एक छोटी चम्मच डाला है मैंने रेड चिली फ्लेक्स, आधी छोटी चम्मच डाला है हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच डाला है भुने हुए जीरे का पाउडर। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब सब्जी और आटे को अच्छे से कर लेंगे मिक्स, बिना पानी डाले मिक्स करेंगे ताकि ये सब अच्छे से मिक्स हो जाए। अब गेहूं के आटे का नाश्ता और हेल्दी भी बनाना है तो सब्जियां जो भी पसंद हो आपके घर में और जो बच्चे पसंद करें वो सब्जियां डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी cheela बनकर तैयार होगा। अब हमें इसे बेटर बनाना है और इसके अंदर डालेंगे थोड़ा थोड़ा कर कर पानी। अब ध्यान रखना है कि पानी ऐसा नहीं कि सारे इकट्ठा डाल दे, पानी हम थोड़ा थोड़ा कर कर डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि किसी भी तरह के लम्स न रहे। गेहूं में बहुत जल्दी लम्स पड़ जाते हैं। जब भी हम गेहूं का आटे का कोई घोल तैयार करते हैं ना, बहुत लम्स पड़ने का डर रहता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इस तरह से घोलते जाए। और ये देखिए इस तरह से हमारा बैटर बनकर तैयार हो। अब मैं आपको पास से बताती हूँ इस तरह का हमें चाहिए। और ये देखिए बढ़िया सा हमारा बैटर बनकर तैयार, देख सकते हैं ना, कोई भी लम्स ना पड़े। चलते हैं अब हम गैस की तरफ। गैस के ऊपर रखा है मैंने एक पेन और पेन के अंदर डाला है आधी छोटी चम्मच तेल। अब तेल को हम पूरे पेन के अंदर अच्छे से फैला लेंगे। देखिए इस तरह से ग्रीस कर लिया और ब्रश से मैंने सारी दूर फैला दिया है और गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है। और अब हम डालेंगे बैटर। ये दो चम्मच भरकर मैंने बैटर डाल दिया है और ये देखिए अपने आप से अच्छे से शेप में आ गया है। और अब हम इसे कवर कर कर एक से डेढ़ मिनट के लिए रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। और देखिए डेढ़ मिनट बाद में चेक कर लेते ऊपर सतह अच्छे से ड्राई हो चुकी है। और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल को ब्रश से लगा देंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है, बहुत ही कम तेल में हम नाश्ते को तैयार करेंगे। और ये देखिए इसकी साइड मैंने पलट दिए है ना, आसान बनाना और कितने कम तेल में हमने नाश्ता बना रहे। एक मिनट के लिए और कवर कर कर रख दिया। और ये देखिए एक मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर चेक करते हैं और ये लीजिए हमारा एक चीला बनकर तैयार है। कितना बढ़िया कलर आया है। और इसी तरीके से हम बाकी के चीलों को भी तैयार कर लेंगे। और इस तरह से देखिए अलट पलटते पलटते हुए मैंने इस सेकंड चीले को भी बना लिया है। ना कितना आसान चीला बनाना। और वैसे तो चीला बनाना लगभग सबको आता है, लेकिन आप इस तरीके से एक बार गेहूं के आटे से चीला ज़रूर बनाएं। और ये देखिए सारे चीले बनकर तैयार है। आप आप चीलों को चाहे तो हरी चटनी के साथ, टोमेटो केचप के साथ, हरी मिर्च के साथ या दही के साथ किसी के भी साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा। मैंने सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ। और ये देख सकते हैं मैं आपको पास से बता रही हूँ कितना बढ़िया चीला बनकर तैयार हो गया ना, कितना सॉफ्ट भी चीला और कितना बढ़िया कलर भी आया। और ना ही हमने इसमें सोडा डाला, ना ही इनो डाला, ना ही फर्मेंट होने के लिए रखा, बस घोला और फटाफट से चीले को बना लिया। और सुबह सुबह की जल्दबाजी में इस तरह से गेहूं के आटे का चीला एक बार ज़रूर बनाएं और अपनी फैमिली दोस्तों के साथ इसे एंजॉय करिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।